जी सर अ, क्या मामला है और किनको गिरफ्तार किया है?
अभी कुछ समय पूर्व पुलिस थाना गंज में आनासागर चौकी क्षेत्र में एक प्लॉट पर कुछ लोगों ने बदमाशी करके कब्जा किया था और पूर्व में वहाँ किराएदार भी रहे थे, फिर खाली किया था। खाली करने के बाद उन्होंने पुनः उस जगह पर कब्जा कर लिया। कब्जा कर लिया, उस संबंध में गंज थाने पर मुकदमा दर्ज हुआ था। बाद में उसका मालिक वहाँ पर उसको देखने करने गया तो इन लोगों ने उसके साथ मारपीट की, उसके हाथ पैर तोड़ दिए। ये इस तरह की दो घटनाएँ कारित हुई थी। इसमें ये कुछ लोग जो भूमाफिया तरह के लोग थे ये भी शामिल थे और ये तस्कर हैं जो गांजा वगैरह बाहर से लाके सप्लाई करते हैं, वो लोग भी इसमें इन्वॉल्व थे। जो पूर्व में गांजे का काम करते थे, फिर ये ज़मीनों में भी इन्वॉल्व हो गए। ये वांछित होने पर प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए प्रकरण का अनुसंधान थानाधिकारी दरगाह श्री जगदीश चंद जी को दी गई थी। इनके नेतृत्व में टीम का गठन किया गया। ये काफ़ी दिनों से वांछित थे, फरार थे और इन एसएचओ दरगाह के नेतृत्व में टीम ने जगह जगह तलाश की और आसूचना एकत्रित की, तकनीकी सहायक और कॉल डिटेल के आधार पर इनको ट्रेस आउट किया। थावला से इनको हिरासत में लेकर गहन पूछताछ की गई और मारपीट के और उसके अन्य मुकदमे में इसको गिरफ्तार किया गया है।
कौन लोग हैं सर ये और कहाँ रहते हैं?
ये नागौर में ही पी गांव है, वहाँ का एक तो शिवराज है, दूसरा सुगनाराम है। इनके साथ और भी लोग हैं। एक सादाब देशवाली करके भी है, जिसके साथ भी और लोग हैं जो नामजद होंगे। इन सब ने मिलकर ये इस तरह के भूमाफिया टाइप की गतिविधि और मादक पदार्थों की तस्करी में लिप्त हैं। ये सुगनाराम और शिवराज ये दोनों कोटा चेचट थाने में भी वांछित हैं। वहाँ पर भी करीब ढाई सौ तीन सौ किलोग्राम गांजे की तस्करी में लिप्त थे, जो वहाँ पर वांछित हैं। इसी प्रकार ये नारकोटिक्स विभाग नागपुर द्वारा भी वहाँ आंध्र प्रदेश से उधर से तस्करी करते हुए लाते हुए गांजे में वांछित हैं, तो वहाँ की टीमों को भी सूचित किया गया है, वहाँ के उनको भी सूचित किया गया है।
ठीक।
और इसमें और कहाँ कहाँ है इनके पास कहीं कोई मादक पदार्थ की तस्करी और संपर्कों के बारे में गहन पूछताछ की जा रही है।